हे नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपके पास भी Redmi 8A Dual है, यानी Redmi 8A Dual mobile है और आप इसके अंदर हॉटस्पॉट को अनेबल करना चाहते हो तो और उसका पासवर्ड आप चेंज करना चाहते हो, देखना चाहते हो तो कैसे करेंगे, आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग्स ओपन कर लीजिए। तो सेटिंग्स आपको मिल जाएगा, सारे रेडमी के मोबाइल में सेटिंग्स सेम ही होती है। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्टिंग एंड शेयरिंग, तो इसको ढूंढिए और ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिल जाएगा पोर्टेबल हॉटस्पॉट, आप इस पर टच करें। सबसे पहले आपको इसे अनेबल करना है। अनेबल हो चुका है हमारा हॉटस्पॉट। अब यहाँ पे हमें इसकी सेटिंग करनी है, जैसे कि पासवर्ड हम देखना चाहते हैं तो सेटअप पोर्टेबल हॉटस्पॉट हम टच करेंगे तो यह रहा इसका नाम और यह रहा इसका पासवर्ड। यहाँ पे आई बनी हुई है, यानी आप इस पर टच करोगे तो आप इसका पासवर्ड देख सकते हो और इसको यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हो। सिलेक्ट ऑल कर लीजिए और इसे कट करके नया पासवर्ड डाल दीजिए और राइट पे टच कर दीजिए। इसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो चेंज हो जाएगा और आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।